Welcome to the Ahmad Classes. तो आज से मैं स्टार्ट करूंगा क्लास टेन की बायोलॉजी का नया चैप्टर। तो मैं आपको बता दूं क्लास ट्वेल्व की बायोलॉजी के फर्स्ट चैप्टर का नाम है लाइफ प्रोसेस। सीबीएसई में एक सिंगल चैप्टर है जिसके अंदर चार टॉपिक आते हैं, लेकिन वहीं पे अगर हम अदर बोर्ड्स की बात करें तो ये चार डिफरेंट चैप्टर्स में डिवाइडेड है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे लाइफ प्रोसेसेस के बारे में। हर वो प्रोसेस जो एक लिविंग बीइंग करता है उसको हम लाइफ प्रोसेस कहते हैं। जो हमारे चैप्टर में तो बहुत सारे हैं हमारे सिलेबस में, लेकिन उनमें से हमें according to the class tenth सिर्फ चार प्रोसेस के ही बारे में पढ़ना है। तो आज हम बात करेंगे जिस प्रोसेस का, उसका नाम है nutrition. तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि हमारे लिए लाइफ प्रोसेस क्या है। तो लाइफ प्रोसेस में अगर हम बात करेंगे तो life processes are the fundamentals activities that sustain the living organism. These includes nutrition, respiration, excretion, growth and reproduction, among the others. Understanding these processes is crucial for understanding the mechanism that allow the organism to thrive and survive. तो ये वो बेसिक प्रोसेस है जो हर एक लिविंग बीइंग को अपनी सर्वाइवल के लिए, अपने लाइफ स्पैन के लिए करना ज़रूरी है। तो इन्हीं को हम बोलते हैं लाइफ प्रोसेस, जिसमें से हमारा पहला टॉपिक है आज का nutrition. तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि nutrition क्या है। तो nutrition का एक सिंपल सा फॉर्मेट ये होता है कि जो भी चीज़ें हम लें, खाएं, उसमें से हम न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करें और उस न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करके अपने ब्लड तक पहुंचाना या अपने digestion या अपने सेलुलर प्रोसेस के लिए पहुंचाना ही nutrition कहलाता है। अब न्यूट्रिएंट क्या होते हैं? जो भी चीज़ें हम खाते हैं खाने में, तो हमें उसमें से कुछ कंपोनेंट होते हैं जो बेसिक नीड्स के लिए चाहिए, उनको हम nutrients बोलते हैं, like carbohydrates, lipids, protein, vitamins and so on. तो इनका हमारी बॉडी में पहुंचना नेसेसरी है for the growth, for the reproduction and the all other processes. तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसमें स्टेप्स कितने आएंगे। तो पहले स्टेप का नाम है इंगेशन, कि जो भी खाना लिया है उसको आपको अपने अंदर लेना है। तो that process is known as ingestion. तो सेकंड प्रोसेस का नाम है हमारा digestion. जो भी चीज़ें आपने ली है इसको ब्रेक करना है इसके सिंपलेस्ट फॉर्म में और सिंपलेस्ट फॉर्म से उसको एब्जॉर्ब करना है। पहला था इंगेशन, मतलब खाने को रखना, उसको चबाना, उसको स्मॉलर पीसेस में ब्रेक करना, फिर उसमें से न्यूट्रिएंट को ब्रेक आउट कर लेना, मतलब जो भी हमारे पास हैवी मॉलिक्यूल्स है उनको स्मॉलर वन सिंपल वन में ब्रेक करना। हमारे पास जो थर्ड स्टेप आती है ये होती है हमारी एब्जॉर्प्शन। जो भी चीज़ आपने ली है इसको आप एब्जॉर्ब करोगे। सिंपल organism डायरेक्टली एब्जॉर्ब करते हैं और complex organism small intestine के थ्रू अपने ब्लड तक पहुंचाते हैं। नेक्स्ट स्टेप हमारी आएगी कि इसको हमें बॉडी को एसिमुलेट करना है, मतलब ब्लड में इसको कलेक्ट करना है। This process known as assimilation. तो याद रखिएगा assimilation क्या है, जो भी खाना खाया पहले तो हमने उसको च्यूइंग करा, च्यूइंग करने के बाद उसको हमने ब्रेक करा digestion के लिए, फिर ब्रेक करने के बाद उसको हमने एब्जॉर्ब करा, ब्लड तक पहुंचाया, फिर उसको ब्लड में कलेक्ट कर लेना assimilation कहलाता है। अगर हम आगे बात करें कि मोड्स ऑफ nutrition हमारे क्या है, तो हमारे पास different types of mode of nutrition है, जिसमें से हमें पढ़ने हैं दो।
तो पहला हमारा मोड ऑफ nutrition कहलाता है autotrophic nutrition और दूसरा कहलाता है heterotrophic nutrition. और जो organism ये nutrition करते हैं उनको autotrophs और heterotrophs हम लोग कहते हैं। अगर आप autotrophic mode of nutrition की बात करेंगे तो जो autotrophs होते हैं उसकी मीनिंग होती है सेल्फ सस्टेनिंग या सेल्फ प्रोडक्शन। ऑटो मीन्स होता है सेल्फ। जब हम organism कोई भी या कोई ऐसा organism जो कैपेबल हो अपना food खुद से बनाने के लिए, उसको हम बोलते हैं autotrophic organism. और इस तरह का जो प्रोसेस करेंगे, जो प्रोसेस होगी उसको आप बोलोगे autotrophic mode of nutrition. दूसरा आता है हमारे पास heterotrophic mode of nutrition. Auto heterotrophic mode of nutrition में होता ही है कि जो organism होते हैं वो किसी दूसरे organism के ऊपर डिपेंड करते हैं। Autotrophic mode of nutrition में inorganic substance से organic substance बनाए जाते हैं, जबकि heterotrophic में रेडीमेड food जो organic substance already बना चुका है उसको ईट करके ये काम किया जाता है। फिर अगर आप बात करोगे autotrophic mode of nutrition कितने तरह का होता है, तो ये भी दो तरह के होते हैं, फोटो autotrophic और कीमो autotrophic. अर्थ पर जितने भी ग्रीन Plants हैं या जो chlorophyll containing substance organisms हैं वो सब के सब करते हैं photosynthesis, means the formation of food with the help of the light. So all these types of organism will be considered as autotroph. Autotroph में भी कौन सा? Photo autotroph. तो ये एक प्रोसीजर हुआ किसका? फोटो autotroph, जो कंसीडर होगा autotrophic mode of nutrition में। वहीं पर सेकंड वन हमारे पास आता है कीमो autotroph. कीमो autotroph में हमारे पास वो organisms आएंगे जो किसी केमिकल के हेल्प से अपना food ऑब्टेन करेंगे। तो अगर हम एग्जांपल्स की बात करें तो फोटो autotroph में जितने भी अर्थ पर ग्रीन Plants हैं वो सब कंसीडर्ड होंगे। वहीं पे अगर आप बात करोगे कीमो autotroph की तो उसमें कुछ ऐसे bacterias हैं जो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। वहीं पे अगर हम आपसे बात करें कि heterotroph कितने तरह के होते हैं, तो heterotroph होते हैं हमारे पास तीन तरह के। पहला हमारा आता है सेप्रोट्रॉफ या सेप्रोट्रॉफिक nutrition, दूसरा आता है पैरासिटिक nutrition एंड तीसरा आता है holozoic mode of nutrition. अब अगर हम बात करेंगे सेप्रोट्रॉफ, वो organism जो सड़ी गली चीजें, डेड और डिकेइंग सब्सटेंस से अपना food ऑब्टेन करेंगे वो कहलाएंगे सेप्रोट्रॉफ, और इस तरह का मोड ऑफ nutrition कहलाएगा सेप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ nutrition. वहीं पे सेकंड वन हमारा आता है कीमो autotroph. वहीं पे दूसरा हमारा आता है पैरासिटिक मोड ऑफ nutrition. इसमें जो nutrition होगा इसमें कोई एक organism किसी दूसरे organism की बॉडी के अंदर या बॉडी के बाहर रह के अपने food को ऑब्टेन करेगा, और इस तरह के nutrition को आप बोलोगे पैरासिटिक nutrition. इसमें वो organism जो कोई डिसीज कॉज करेंगे वो पैथोजेंस कहलाएंगे, जो डिसीज कॉज नहीं कहलाएंगे उसे पैरासाइट्स कहलाएंगे। पैरासाइट्स भी दो तरह के, या तो बॉडी के अंदर आएंगे या बॉडी के ऊपर आएंगे। जो बॉडी के अंदर आएंगे उनको हम बोलेंगे इंडो पैरासाइट, और जो बॉडी के ऊपर आएंगे उनको हम बोलेंगे इक्टो पैरासाइट। वहीं पे अगर हम बात करते हैं कि थर्ड मोड ऑफ nutrition, वहीं पे अब हम बात करेंगे थर्ड मोड ऑफ nutrition जो आता है हमारा holozoic mode of holozoic mode of nutrition. ये कहता है यहाँ पर organism दूसरा organism को कंप्लीटली या पार्शियली कंज्यूम कर ले।
अब कंप्लीटली या पार्शियली डिपेंड नहीं करता है, हम यहाँ पे बात करेंगे एक organism का किसी दूसरे organism पे खाना। तो ये चार तरह से डिवाइड होते हैं। पहला आता है आपका हर्बीवोर्स, दूसरा होता है कार्निवोर्स, तीसरा होता है ओमनीवोर्स और चौथा होता है कैर्नियॉन्स। तो जो हर्बीवोर्स होते हैं ये वो animals होते हैं जो सिर्फ Plant को खाएंगे। कार्निवोर्स वो होंगे जो एक organism किसी दूसरा organism को ही खाएगा, लिविंग बीइंग को। तीसरा वो आएंगे जो दोनों को खाएंगे, Plant को भी और animals को भी। और फोर्थ वो आते हैं जो स्केवेंजर्स कहलाते हैं, जो सड़ी गली हुई या जो वेस्ट बचता है जैसे शेर के शिकार के बाद, वो सारे organism को ये खा के इन्वायरमेंट को क्लीन करने का काम करते हैं। अब इसके बाद हम बात करेंगे nutrition in plant की। तो अगर आप nutrition in plant की बात करेंगे तो ये तीन स्टेप में कंप्लीट होगा। पहला कहलाएगा photosynthesis, दूसरा आएगा आपका मिनरल का एब्जॉर्प्शन होना, तीसरा हमारे पास आएगा ट्रांसपोर्ट एंड डिस्ट्रीब्यूशन। सबसे पहले Plant क्या करेगा, photosynthesis करेगा, फिर उसमें से मिनरल्स को एब्जॉर्ब करेगा और तीसरे स्टेप में ट्रांसपोर्ट एंड डिस्ट्रीब्यूट करेगा। तो photosynthesis सिंपल सा भी मैंने आपको बताया है। Plants use the sunlight, water and carbon dioxide to produce their own food in the form of glucose. और बनाएंगे क्या, ग्लूकोज बनाएंगे। एब्जॉर्प्शन में क्या होगा, मिनरल्स और water को एब्जॉर्ब करेंगे सराउंडिंग से। और थर्ड वन होता है इसको पूरे Plant की बॉडी में ट्रांसपोर्ट करना with the help of xylem and phloem. अब हम बात करेंगे photosynthesis in plant के बारे में। तो photosynthesis in plant भी तीन स्टेप में हमारी कंप्लीट होगी। पहला है photosynthesis in plant के में भी हम बात करेंगे। तो पहला चाहिए होता है हमें रॉ मटेरियल। अब रॉ मटेरियल्स क्या होता है हमारे लिए? रॉ मटेरियल वो वो सब्सटेंस होगा जो Plant को रिक्वायरमेंट है रिएक्शन को करने के लिए, मतलब जितने भी रिएक्टेंट हमारे वो हमारे रॉ मटेरियल कहलाएंगे। तो photosynthesis में हमारे पास चार तरह के रॉ मटेरियल होते हैं। सबसे पहले आता है आपका sunlight, water, chlorophyll and carbon dioxide. तो रॉ मटेरियल हमारे पास चार तरह के आते हैं, sunlight, water, carbon dioxide and chlorophyll. इन चारों के बिना ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। बाई प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो इसमें हमारे दो बाई प्रोडक्ट बनेंगे, एक रहेगा ऑक्सीजन, वहीं पे हमारा दूसरा प्रोडक्ट रहेगा ग्लूकोज। उस एक्सेस ग्लूकोज को Plant एब्जॉर्ब करेंगे और स्टोर करेंगे स्टार्च की फॉर्म में different parts of the plant. वहीं पे थर्ड आता है कि कौन कौन सी स्टेप इन्वॉल्व करती हैं photosynthesis. तो photosynthesis दो स्टेप में कंप्लीट होती है, डार्क रिएक्शन और लाइट रिएक्शन। तो लाइट रिएक्शन वो रिएक्शन होती है जिसमें chlorophyll जो सोलर energy को ट्रैप करके केमिकल energy में कन्वर्ट करने का काम करेगी, और डार्क रिएक्शन वो रिएक्शन होती है जो सनलाइट पर डिपेंडेंट नहीं होती है, सनलाइट के इंडिपेंडेंट होती है। इसका ये मतलब नहीं है कि सिर्फ अंधेरे में होगी, बट ये लाइट डे पर डिपेंडेंट इस तरीके से क्योंकि जो उसके बाई प्रोडक्ट आएंगे उसको यूटिलाइज करेगी। तो Plant के अंदर हमारे पास मल्टीपल स्टेप्स होती हैं। तो पहले स्टेप्स की अगर हम बात करेंगे तो इसमें हमारे पास आएगा photosynthesis. Photosynthesis में जैसे मैंने आपको बताया तो ग्रीक वर्ड से आया photo, that means light, synthesis means combining या फॉर्मेशन। अब होगा क्या, इसमें हमारे पास रॉ मटेरियल को हम यूज करेंगे, उस रॉ मटेरियल से हम बनाएंगे हमारा बाई प्रोडक्ट। बाई प्रोडक्ट हमारे दो रहेंगे, एक रहेगा हमारा ऑक्सीजन और दूसरा हमारा रहेगा ग्लूकोज। एक्सेस ग्लूकोज को Plant स्टोर कर लेगा स्टार्च की फॉर्म में।
फिर हम बात करेंगे इसमें मेन इवेंट्स क्या है। तो पहली इवेंट है हमारा सोलर energy को ट्रैप करना और उसको केमिकल energy में कन्वर्ट कर देना। दूसरी स्टेप है हमारी हाइड्रोलिसिस होना, मतलब जो हमने water लिया है Plant ने उसको ब्रेक करना, उसमें से ऑक्सीजन को अलग करना। तो याद रखिएगा photosynthesis में जो ऑक्सीजन प्रोड्यूस होती है वो carbon dioxide से ना आकर water से आती है। थर्ड स्टेप हमारे पास होती है reduction of carbon dioxide and produce the glucose. अब यहाँ पर रिडक्शन होगा, जब हाइड्रोलिसिस हुई थी तो वहाँ पे जो एच आयन हमारे ब्रेक हुए तो वो जाके जुड़ जाएंगे carbon dioxide के साथ और बनाएंगे हमारा ग्लूकोज, और यही हमारा ग्लूकोज बाई प्रोडक्ट होगा जिसको Plant स्टोर करेगा अपने डिफरेंट बॉडी के पार्ट्स में स्टार्च की फॉर्म में। अब हम बात करेंगे nutrition in animals. तो जिसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे nutrition in amoeba, जो सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म में पाया जाता है। तो इसमें होगा सबसे पहले pseudopodia का फॉर्मेशन। अब सवाल ये आता है pseudopodia का क्यों, क्योंकि Amoeba के पास कोई भी Plant, वो Amoeba के पास कोई भी माउथ या कोई भी बॉडी पार्ट्स नहीं होता है, तो वो अपनी सरफेस को ही बेंड करके बना देता है क्या, pseudopodia. और ये pseudopodia food के पास आकर उसको ग्रैब कर लेते हैं और ग्रैब करने के बाद वहां से वो उसको स्टोर करते हैं, जिसमें से वो एब्जॉर्ब करेंगे सारे न्यूट्रिएंट को। न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करने के बाद digestion करेंगे और digestion करने के बाद होगा assimilation और फिर होगा आपका egestion. तो इसमें पहले स्टेप है pseudopodia का फॉर्मेशन, नेक्स्ट है phagocytosis, थर्ड है इंटरसेल्यूलर digestion, क्योंकि एक सिंगल सेल organism है, जो कुछ भी यहाँ पर होगा वो एक सिंगल सेल में होगा। नेक्स्ट आएगा egestion. Egestion एक वो प्रोसेस होती है जिसमें सॉलिड वेस्ट को बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे तो आप ये इस फिगर के थ्रू पूरा एक डायग्राम देख सकते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप है हमारा nutrition in Paramecium. ये वो दो क्वेश्चन है जो अक्सर एग्जाम में बोर्ड में पूछे जाते हैं, तो बोर्ड की प्रिपरेशन के पर्पज से आप इसको जरूर पढ़कर जाइएगा। Paramecium में भी सेम इसी तरीके का nutrition होता है, क्योंकि Paramecium भी एक सिंगल सेल organism है। सबसे पहले ingestion होगा, then digestion होगा, digestion के बाद एब्जॉर्प्शन, absorption के बाद assimilation, then solid waste को बॉडी से बाहर निकाल दें। सबसे पहले इसमें आते हैं cilia. Cilia एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है जो उसकी पूरी बॉडी पर पाया जाता है, जो, जो food को ग्रैब करने में भी हेल्प करते हैं और इसके लोकोमोशन में भी हेल्प करेंगे। वहीं पे दूसरा आते हैं food vacuole, जो food को एब्जॉर्ब करेंगे और काफी लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। वहीं पे बाद आते हैं कॉन्ट्रैक्टाइल vacuole, ये हेल्प करेंगे Paramecium को water के बैलेंस में। वहीं पे लास्ट आता है oral groove, एक माउथ के लिए स्ट्रक्चर होता है, इसको हम लोग और oral groove कहते हैं। ये एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर पाया जाता है सिर्फ Paramecium के अंदर। नेक्स्ट आता है digestion in human. अब ह्यूमन की हम बात करेंगे तो ह्यूमन के अंदर एक एलिमेंट्री कैनाल पाई जाती है जो माउथ से शुरू होकर एनस पर खत्म हो जाती है। ह्यूमन की एलिमेंट्री कैनाल की लंबाई अप्रॉक्सीमेटली 9 मीटर तक मतलब मेजर की गई है।
जो हमारे माउथ से स्टार्ट होती है और हमारे एनस पे ख़त्म हो जाती है। तो अगर आप माउथ की बात करेंगे तो माउथ हमारा फर्स्ट पार्ट होता है जहाँ से हमारा digestion स्टार्ट हो जाता है। और digestion अगर हम ख़त्म करने की बात करें तो हमारा digestion खत्म होता है स्मॉल इंटेस्टाइन पर। सवाल ये आता है एलिमेंट्री कैनाल तो हमने एनस तक बोली थी, तो digestion कहाँ पे ख़त्म हो रहा है? स्मॉल इंटेस्टाइन पर। लेकिन तो बाकी प्रोसेस भी हमारे digestion से रिलेटेड है, बट वो एब्जॉर्प्शन के बाद के वेस्ट मटेरियल पर आती है। तो सबसे पहले आता है माउथ। माउथ हमारा एक मैकेनिकल और केमिकल सब्सटेंस प्रोड्यूस करता है, digestion करता है हमारे खाने की, जहाँ पर फूड ब्रोकन होना शुरू हो जाता है और स्मॉलर मॉलिक्यूल्स में फॉर्म होगा। किसकी हेल्प से? सलाइवरी ग्लैंड की हेल्प से। वहीं पे जो माउथ है हमारा उसमें जॉस पाए जाते हैं, upper jaws and lower jaws. साथ ही साथ ये अपर और लोअर लिप से भी कवर रहता है और साइड में ही हमारे चिक से कवर रहता है। माउथ के अंदर हमारे पास डिफरेंट तरह के अगर ह्यूमन बीइंग की हम बात करें तो शेप्स के टीथ पाए जाते हैं और इन्हीं टीथ के नाम दिए गए incisor, canine, premolar and molar. वहीं पे अगर हम बात करेंगे इसोफेगस, ये हमारी फूड पाइप होती है जो हमारे यहाँ से नेक्स्ट स्टार्ट होकर हमारे स्टमक तक जुड़ी रहती है। इसका जो मेन काम होता है हमारे माउथ से खाने को लेना, जो काइम बनता है उसको हमारे स्टमक तक पहुंचाना। इसके अंदर चलती है एक मूवमेंट जिसका नाम है पेरिस्टालसिस मूवमेंट। ये पेरिस्टालसिस मूवमेंट ही होती है जो हमारे फूड को नीचे की ओर फोर्स करती है या पुश करती है। प्रोसेस है जिसके थ्रू हमारा फूड हमारे बॉडी से नीचे की तरफ उतरता है और इस मूवमेंट को हम बोलते हैं पेरिस्टालसिस मूवमेंट। और ये ध्यान रखिएगा हमारे माउथ से स्टार्ट होकर, फेरिंग से स्टार्ट होकर हमारे स्टमक तक जाती है। वहीं पे थर्ड हमारा आता है स्ट्रक्चर स्टमक, जो एक जे शेप्ड स्ट्रक्चर होता है। इसके भी तीन पोर्शन होते हैं, अपर, मिडल एंड लोअर। अगर हम इसकी बात करें तो इसमें बनते हैं गैस्ट्रिक जूस जो हमारे digestion में हेल्प करते हैं। गैस्ट्रिक जूस में मेन सब्सटेंस होता है एचसीएल, जो हमारे खाने को एसिडिफाई करता है। और जब आप ज़्यादा स्पाइसी फूड वगैरह खाते हैं तो आप खुद ये चीज़ महसूस करते हैं कि हमारे अंदर एसिडिटी बनती है। उस कंडीशन में आप इनो का यूज़ करते हैं जो एक बेसिक नेचर का यूज़ होता है, और दोनों मिलके हमारे बॉडी को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। तो एचसीएल हमारी बॉडी के अंदर खुद भी बनता है, वो हमारे एसिड हमारी बॉडी में खुद भी बनता है जो हमारे खाने को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। जो भी खाना हम खाते हैं वो अप्रॉक्सीमेटली फोर टू फाइव आवर्स तक हमारे स्टमक में रहता है। नेक्स्ट आता है स्मॉल इंटेस्टाइन। नाम में जरूर ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, बट लेंथ में ये पूरी एलिमेंट्री कैनाल की सबसे लंबा पार्ट होता है। अब अगर इसकी हम बात करेंगे इसका नाम स्मॉल इंटेस्टाइन क्यों पड़ा, तो इसका सिंपल सा रीजन ये है, इसका सिंपल सा रीजन ये है कि जो इसकी इंटेस्टाइन की डायमीटर है वो छोटी होती है as compare to the large intestine, लेकिन लेंथ इसकी सबसे ज़्यादा होती है। इसके भी तीन पार्ट जो होते हैं, ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम। आगे अगर हम बात करेंगे तो इसकी इंटरनल सरफेस पर पाई जाती है फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, जिसको हम बोलते हैं विलाई, जो इसका बढ़ाता है सरफेस एरिया, और उस सरफेस एरिया की ही हेल्प से ज़्यादा से ज़्यादा एब्जॉर्प्शन पॉसिबल हो पाता है।
फिर अगर हम आगे बात करेंगे तो आएगा लार्ज इंटेस्टाइन। ये अप्रॉक्सीमेटली 90 सेंटीमीटर की होती है और एक इन्वर्टेड यू शेप स्ट्रक्चर बनाती है, जिसका काम हमारा ये होता है चीज़ों में से जो सॉलिड वेस्ट है उसको पास ऑन करना रेक्टम और एनस की तरफ। और जो लार्ज इंटेस्टाइन है वो सिर्फ वाटर को एब्जॉर्ब करेगी और इसको पास ऑन करते हुए रेक्टम तक पहुंचाएगी। फिर उसके बाद हमारा पार्ट आता है रेक्टम और एनस, जो सॉलिड वेस्ट को सिर्फ बॉडी से बाहर निकालने का काम करता है। digestion में इसका कोई भी यूज नहीं होता है। तो हम बात करेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम इन ह्यूमन पे क्लोजर लुक डालेंगे। तो इसमें चार कंपोनेंट हमें बहुत अच्छे से पढ़ना है। पहला है माउथ के बारे में, दूसरा है स्टमक के बारे में, तीसरा है स्मॉल इंटेस्टाइन, चौथा है egestion प्रोसेस। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में।